Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आप लोगों को waxing किस तरीके से करनी चाहिए। मेरे क्लाइंट की जो ग्रोथ है काफ़ी हैवी ग्रोथ है। फुल leg waxing की वीडियो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। और ये जो मेरी क्लाइंट है first time waxing करवा रही है। इससे पहले इन्होंने कभी भी waxing नहीं करवाई, ना ही किसी हेयर रिमूवल क्रीम का यूज़ किया। तो जब भी आप किसी की भी waxing करने जा रहे हैं तो सबसे पहला काम होता है टेलकम पाउडर की एप्लीकेशन करना। तो पाउडर की एप्लीकेशन करने से क्या होता है, हमारी स्किन का मॉइस्चर लेवल जो होता है काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाता है। उसके बाद आप वैक्स की एप्लीकेशन की करेंगे। वैक्स की एप्लीकेशन करने से पहले वैक्स का टेम्परेचर चेक करें। वैक्स ना तो ज़रूरत से ज़्यादा गर्म होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा ठंडी।
बोलना मत, पट्टी की आवाज़ आने दो।
अगर आपके क्लाइंट के इतने ज़्यादा हैवी हेयर्स हैं तो आप इस बात का ध्यान दें, जब आप वैक्स की एप्लीकेशन करते हैं तो थोड़ी वैक्स आपने भर कर लगानी है, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी।
यहीं पे वो लड़ दो
और हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से वैक्स की एप्लीकेशन होती है, चाहे आप कोई भी वैक्स का यूज़ करें। फुल leg waxing है और थाइस के पास जब भी आप waxing करते हैं तो आपने स्किन को होल्ड कर कर के ही waxing लगानी है और स्किन को अच्छे तरीके से होल्ड करके ही waxing स्ट्रिप को पुल करना है। देखिए कितने ईजिली तरीके से इनकी waxing होती जा रही है, साथ ही साथ में स्किन की टैनिंग भी रिमूव होती जा रही है।
मरो।
और हेयर डायरेक्शन का जो हिसाब है तो आप इस बात का ध्यान दें कि घुटने से नीचे के जो हेयर होते हैं उनकी डायरेक्शन मोस्टली ऊपर से नीचे की तरफ होती है और जो अपर एरिया होता है लेग का उसकी डायरेक्शन भी ऊपर के से नीचे की तरफ होती है।
देखिए बीच बीच में वो ना हो जाए, ब्लर ना हो ठीक है वीडियो। मैं बंद करके दोबारा चला दूंगी।
और जो साइड्स के हेयर होते हैं उनकी डायरेक्शन थोड़ी डिफरेंट होती है, बाहर की साइड बिछी होती है।
हम्म
तो आप इन बातों का ध्यान देते हुए ही वैक्स की एप्लीकेशन करें कि आपको हेयर डायरेक्शन के बारे में प्रॉपर नॉलेज हो। किसी किसी की डायरेक्शन अलग होती है, किसी की सेम होती है दोनों लेग्स की, तो आप इस बात का भी ध्यान दें। अब तो देखिए इनके अपर लेग्स के जो हेयर्स थे ऊपर के नीचे नीचे की साइड थे, पर जो साइड के हेयर्स हैं तो वो बाहर की साइड बिछे हुए हैं। तो उसी तरीके से ही हम वैक्स की एप्लीकेशन करेंगे। waxing नाइफ़ का यूज़ किया है। अगर आप waxing नाइफ़ से कंफर्टेबल हो तो waxing नाइफ़ का यूज़ करें। अगर किसी किसी को तो चम्मच से वैक्स की एप्लीकेशन करना ठीक लगता है तो वह स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। जिस तरीके से आप कंफर्टेबल हो उस तरीके से काम कर सकते हैं। आप देख सकते हैं एक एक बाल कितने अच्छे तरीके से रिमूव होता जा रहा है, पैर कितने नीट एंड क्लीन होते जा रहे हैं, स्किन की टैनिंग भी बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो रही है।
इसकी टांग की भी ले लो ऐसे फिफ्टी फिफ्टी वाली। रुको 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 रुको, बंद करो दोबारा।
waxing का मतलब सिर्फ और सिर्फ हेयर को रिमूव करना ही नहीं होता। कुछ लोग सोचते हैं कि waxing से सिर्फ हेयर रिमूव होता है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता।
काप देखे हिल नहीं रहा फिर भी सन सन की आवाज़ हिल रहा है।
हेयर के साथ साथ आपकी स्किन पर जो भी डेड सेल होते हैं, स्किन में जो डेड स्किन होती है वह रिमूव हो जाती है, स्किन की टैनिंग काफ़ी अच्छे तरीके से रिमूव हो जाती है। waxing हम लोगों को ज़रूर करवानी चाहिए। अगर आपकी स्किन पर हेयर्स हैं तो waxing की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर स्किन पर हेयर्स काफ़ी कम है तभी आप waxing करवाएं। हाथों पर, पैरों पर, फुल बॉडी पर आप कहीं पर भी waxing करवा सकते हैं।
अरे
काफ़ी सारी वीडियो मेरे चैनल पर आपको waxing से रिलेटेड मिल जाएंगी। अगर आपने अभी तक विजिट नहीं किया तो आप ज़रूर चेक करें। मैंने full hand waxing, full leg waxing, full tummy की waxing, फेस की waxing, काफ़ी सारी वीडियोस चैनल पर अपलोड कर रखी हैं, तो प्लीज़ एक बार चैनल पर ज़रूर विजिट करें।
मतलब पकड़ पकड़ पटाफट पट्टी तो खींचने दे। कम उसमें कर लेते हैं ना, फिर बड़ी लाइट जला दो उधर वाली।
काफ़ी बार मेरे चैनल पर यह भी कमेंट आता है कि बिना एसी के कैसे वैक्स कर सकते हैं समर सीज़न में, तो बिल्कुल इसी तरीके से करिए जैसा कि आपको दिखाया गया है। तो सबसे पहले आपने देखना है कि क्लाइंट ने जहां वैक्स करवानी है वहां पर आपकी स्किन पर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अगर मॉइस्चर होगा तो वैक्स करने में काफ़ी दिक्कत आएगी। तो सबसे पहले आपने उस पार्ट पर आइसिंग कर लेनी है।
जिनका ज़्यादा दर्द हो
अगर समर सीज़न है, काफ़ी ज़्यादा क्लाइंट की स्किन में स्वेटिंग है, तो पहले आइसिंग करें, फिर ड्राई करें उस प्लेस को, then आपने टेल्कम पाउडर लगाना है, उसके बाद आपने वैक्स करनी है।
मेरा मेरा भी ठीक कर
आपने इस बात का भी ध्यान देना है कि अगर आप समर सीज़न में waxing कर रहे हैं तो आपने waxing स्ट्रिप को बीच बीच में जल्दी जल्दी चेंज करते रहना है, क्योंकि समर सीज़न में क्या होता है, काफ़ी मॉइस्चर होता है, तो ऐसे में क्या होता है, वैक्स जो होती है पट्टी के ऊपर ही आ जाती है।
तू ले
तो आप इस बात का ध्यान दें कि जल्दी जल्दी waxing स्ट्रिप चेंज करें और आपने जल्दी स्पीड से waxing करनी है। बिल्कुल भी आपने ये नहीं सोचना कि लंबा टाइम लगाना है, क्योंकि जितनी जल्दी आप waxing करेंगे उतनी जल्दी हेयर रिमूव होंगे। क्योंकि अगर आप ज़्यादा लंबा टाइम लगा देंगे तो ऐसे में क्लाइंट की स्किन पर मॉइस्चर दोबारा वापस आ जाएगा और आपको फिर से आइसिंग करनी पड़ेगी। गाइस, अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखते हैं, हाइजीन का ध्यान रखते हैं, तो ऐसे में आप इजीली सारे के सारे कस्टमर अटेंड कर लेंगे। मैंने अपने चैनल पर आप लोगों के साथ Rica wax, Brazilian wax, bean wax, काफ़ी सारी वैक्स जो है शेयर की हैं। तो प्लीज़ एक बार चैनल को अच्छे से सर्च किया करें, काफ़ी कुछ सीख सकते हैं आप उन वीडियो से। तो बिल्कुल आप चैनल को अच्छे से देखें। जो लोग मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं, आप लोगों से मैं कहना चाहूँगी कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर करें ताकि उन लोगों की भी हेल्प हो सके। बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मैंने अपने चैनल पर आप लोगों के साथ शेयर की हैं। गाइस, मैं अपने चैनल पर काफ़ी सारी वीडियोस waxing से रिलेटेड अपलोड करती हूँ, तो ऐसे में हम रोज़ रोज़ तो मॉडल नहीं बिठा सकते। काफ़ी सारी वीडियो तो मैं अपने रियल क्लाइंट की आपके साथ शेयर करती हूँ, तो आप लोग समझ सकते हैं रियल वर्क तो रियल वर्क ही होता है, तो उसमें बिल्कुल भी दिखावे की गुंजाइश नहीं होती। अगर आप कोई मॉडल बिठाते हैं तो उसके ऊपर आप काम में उन्नीस बीस कर भी सकते हैं, तो वह कंप्लेन नहीं करेगा। बट मेरे साथ में ऐसा क्या है कि मेरे चैनल पर जो रियल वर्क होता है वह मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, तो कस्टमर के साथ आप लोग भी इस तरीके से काम करेंगे तो आप लोग भी बहुत अच्छे तरीके से अपना पार्लर रन कर पाएंगे। कुछ लोग मेरे चैनल पर ऐसे जुड़े हैं जिन लोगों को अपना पार्लर काम करने में काफ़ी दिक्कत आती है। मैं आप लोगों को यही बात कहना चाहूँगा कि कहना चाहूँगी कि मेरे चैनल पर हर तरीके से मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है waxing से रिलेटेड। अगर आपको मैंने काफ़ी बार बोल बोल कर भी बताया है कि किस तरीके से आपने काम करना है। अगर आपको एक बार वीडियो समझ में नहीं आती तो आप दो बार देखें, तीन बार देखें तो आपको ईज़िली सारा का सारा वर्क समझ आ जाएगा।
चार्जिंग रखी है कि नहीं?
waxing करने में आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो प्लीज़ एक बार चैनल पर ज़रूर विज़िट करें। अगर आप waxing full leg waxing करनी करने जा रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान दें कि आपने हमेशा लेटाकर ही क्लाइंट की waxing करनी है।
हिल रहा है। हम्म।
अगर आप इस तरीके से waxing करेंगे तो ईज़िली सारे के सारे हेयर्स भी रिमूव रिमूव हो जाएंगे और कस्टमर भी बिल्कुल कंफर्टेबल तरीके से waxing करवा लेगा, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी।
दोनों पैरों की।
अगर आप इस तरीके से वर्क करते हैं तो क्लाइंट चश्मा लगाकर भी ढूंढेगा तब भी उन्हें एक भी बाल दिखाई नहीं देगा। इस तरीके से आप नीट एंड क्लीन तरीके से अपने कस्टमर को अटेंड करें, कस्टमर काफ़ी खुश होकर जाएंगे, बिल्कुल भी कंप्लेन नहीं आएगी। मेरे पार्लर पर अभी तक कभी भी कोई कंप्लेन नहीं आई। मेरे पार्लर पर रेगुलर जो कस्टमर हैं वह काफ़ी सालों से, जब मैंने पार्लर स्टार्ट किया था तब से मेरे पास साथ जुड़े हुए हैं और आज तक मेरे ही पार्लर पर आते हैं, मुझसे ही अपना काम करवाते हैं। तो इस तरीके से आप लोग अपना काम करेंगे तो कस्टमर कभी भी आपसे कटता नहीं है, कस्टमर कटेगा नहीं, कंप्लेन नहीं करेगा। अगर वह अपने काम से खुश होकर जाएगा तो वह आपके पास ही तो रिपीट आएगा। तो आप इन बातों का स्पेशली ध्यान दें, क्योंकि अगर आपको क्लाइंट पैसा दे रहा है तो उसे काम अच्छा ही चाहिए। तो आप इस बात का ध्यान दें कि प्रॉपर तरीके से वर्क करें। स्किन की टैनिंग को काफ़ी अच्छे तरीके से रिमूव हो गई है, नीट एंड क्लीन तरीके से waxing हो रही है। बैक की waxing करते समय हमेशा क्लाइंट को लेटा लें, क्योंकि अगर कंफर्टेबल पोजीशन में waxing होती है तो इससे ईजिली वैक्स भी हो जाती है। जब हम खड़ा करके किसी की बैक waxing करते हैं लेग्स की, तो हाफ लेग waxing तो ईजिली हो जाती है, पर फुल लेग waxing में काफ़ी प्रॉब्लम होती है।
मेरे साथ तो कुछ
तो आप इस बात का ध्यान दें। तो ऐसे में आप किसी सेटी का यूज़ कर लें, टेबल का यूज़ कर लें, फुल लेग waxing तो लेटा कर करना ही कंफर्टेबल होता है।
अनहोनी होनी हो ही है।
अब इनके लेग के हेयर जो होते हैं नीचे के रह गए हैं, बस वहाँ पर वैक्स की एप्लीकेशन हो रही है। काफ़ी आपने अच्छे तरीके से वैक्स की एप्लीकेशन करनी है, क्योंकि अगर आप वैक्स लगाते समय कंजूसी करेंगे तो इतने बड़े बड़े हेयर्स रिमूव, एक बार तो लगेगा रिमूव हो गए हैं, पर इनकी जड़ें रह जाएंगी। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए आपने प्रॉपर तरीके से वैक्स की एप्लीकेशन करनी है। और गाइस, waxing करवाने से केवल हेयर रिमूव नहीं होंगे, उससे हमारी स्किन की टैनिंग रिमूव हो जाएगी, स्किन यूथफुल हो जाएगी, स्किन शाइन करने लगेगी। और जो भी प्रोडक्ट हम स्किन पर लगाएंगे, चाहे वह बॉडी लोशन हो चाहे मॉइस्चराइज़र हो, बहुत अच्छे तरीके से स्किन में पेनिट्रेट भी हो जाएगा। अगर आपने कोई लेगी वियर करनी है या फिर आपने कोई ऐसी ड्रेस वियर करनी है जिसमें आपकी हाफ लेग्स दिख रही हैं या फिर आपके पैर दिख रहे हैं, क्योंकि आजकल क्या है प्लाजो वगैरह काफ़ी ट्रेंड में है, खुले खुले ऐसे गाउन वगैरह हैं, तो अगर आप ऐसे हेयरी लेग्स आपकी दिखाई देते हैं तो आप काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करते हो। और जो हेयर्स होते हैं उन्हें रिमूव करना भी आजकल ज़रूरी हो गया है। नॉर्मली पहले तो क्या था कि शादियों में लोग waxing करवाते थे, पर अब क्या है college going girls fifteen years sixteen years में ही waxing सब करवाने लग गए हैं। तो काफ़ी अच्छे तरीके से इनकी waxing हो चुकी है। एक वेट टिश्यू पेपर लेके स्किन को क्लीन कर दिया गया है और इनकी सेकंड leg waxing की वीडियो मैं आपके साथ जल्द ही शेयर करूंगी, क्योंकि दोनों leg waxing की वीडियो अगर मैं एक साथ शेयर करती तो क्या होता, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। तो गाइस बातें करते करते मेरी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। Thanks for watching my dear friends.